नमस्कार, आज है इक्कीस जनवरी और यह है अमेरिका LIVE. सबसे पहले नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। अमेरिकी प्रतिरक्षा मंत्री रॉबर्ट गेट्स ने दिल्ली में कहा कि अलकायदा भारत पाकिस्तान के बीच कर सकता है युद्ध कराने की कोशिश। गेट्स के अनुमान पर लेंगे अमेरिकी जानकार की राय। क्रिसमस के दिन डेल्टा विमान में सुरक्षा चूक पर की सेनेट ने सुनवाई। अमेरिकी सुरक्षा अधिकारियों ने माना कि सूचना के इस्तेमाल में कमियों की वजह से अब्दुल मुतालब विमान पर चढ़ सका। राष्ट्रपति ओबामा ने व्हाइट हाउस में किया एक साल पूरा। सुरक्षा विशेषज्ञों ने उनकी आतंकवाद विरोधी नीतियों पर डाली खास नजर। और मनमोहन सिंह के व्हाइट हाउस डिनर पर बिन बुलाए मेहमान पूछताछ के लिए बुलाए गए कैपिटल हिल। कमेटी के पास सवालों की कमी नहीं थी, लेकिन सलाही दंपति ने क्या जवाब दिया, देखेंगे आज के कार्यक्रम में। वॉशिंगटन डीसी से मैं हूं वॉइस ऑफ अमेरिका का अमित श्रीवास्तव। अब खबरें विस्तार से। अमेरिकी रक्षा मंत्री रॉबर्ट गेट्स ने अपने भारत दौरे में कहा कि अलकायदा का नेटवर्क, जिसमें अफगानी और पाकिस्तानी तालिबान समेत लश्कर तैयबा जैसे गुट शामिल हैं, पूरी कोशिश करेगा कि भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध छिड़े ताकि पूरा क्षेत्र अस्थिर बन जाए।
अमेरिकी रक्षा मंत्री ने 26/11 के हमलों के बाद भारत द्वारा बरते गए संयम की सराहना की, लेकिन स्वीकारा कि अगर भारत पर 26/11 जैसा और एक हमला होता है तो उन हालात में भारत के लिए पाकिस्तान में बसे आतंकवादियों की ओर संयम की नीति को बरकरार रखना मुश्किल हो सकता है।
India had responded with great restraint and.
Mumbai हमलों के बाद भारत ने काफी संयम और राजनीतिक समझदारी से कदम उठाए, लेकिन ऐसी नीति अपनाने की किसी भी राष्ट्र की एक मर्यादा होती है, खासकर जब दोबारा ऐसा हमला हो। इसका जवाब मैं भारतीय सरकार और अधिकारियों पर छोड़ता हूं, लेकिन मेरे ख्याल में ये मानना अनुचित नहीं होगा कि इस मामले में भारत के संयम को भी सीमाएं होंगी। उन्होंने ये भी बताया कि आतंकवाद का खतरा भारत, अफगानिस्तान और अमेरिका के साथ साथ पाकिस्तान को भी उतना ही है और इस खतरे से सबको मिलकर लड़ना होगा। कुछ अमेरिकी विशेषज्ञ मानते हैं कि इस मामले में भारत विदेश मंत्री गेट्स से ये जानना चाहेगा कि लश्कर जैसे गुटों को नेस्तनाबूद करने के लिए पाकिस्तान क्या कदम उठा रहा है।
The U.S. has an even greater interest in the Lashkar-e-Taiba since it arrested
David Headley को पकड़ने के बाद लश्कर ए तैयबा पर अमेरिका का ध्यान और भी बढ़ा है और ये पता चला है कि लश्कर के कुछ तार पाकिस्तानी सेना से भी जुड़े थे। तो भारत रक्षा मंत्री गेट्स से उम्मीद करेगा कि वो सरकार को जानकारी दे कि पाकिस्तान भारत पर हमलों की योजना बना रहे गुटों को समर्थन रोकने के बारे में क्या कदम उठा रहा है।
to end the support.
विशेषज्ञों का कहना है कि अमेरिका भारत और पाकिस्तान के बीच विश्वास पैदा करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकता है। Anshuman Apte, Voice of America.
आपको याद होगा क्रिसमस के दिन अलकायदा का सदस्य उमर अब्दुल मुतालब किस तरह से अमेरिकी विमान पर विस्फोटक सामग्री लेकर चढ़ गया था। हालांकि विमान को उड़ाने में वो सफल नहीं हो पाया, लेकिन इस घटना ने एक मौका दिया अमेरिका को अपनी सुरक्षा व्यवस्था में कमियां ढूंढने का और उन्हें ठीक करने का। राष्ट्रपति ओबामा ने खुद जांच कराई और अब अमेरिकी सेनेटर्स भी इस मामले में सरकारी अधिकारियों से पूछताछ कर रहे हैं।
अमेरिकी आंतरिक मंत्रालय की सेनेट कमेटी के सामने राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी केंद्र के निदेशक ने साफ साफ पहली लाइन में ही गलती मानी।
Umar Farouk Abdulmutallab
उमर फारूक अब्दुल मुतालब को क्रिसमस के दिन विमान पर नहीं बैठना था। आतंकवाद विरोधी प्रणाली मिला जुलाकर असफल रही। मैं निदेशक ब्लेयर और आंतरिक मंत्री नेपोलिटानो और दूसरों के साथ साथ आपसे और अमेरिकी जनता से ये कहना चाहते हैं जो हमने राष्ट्रपति से कहा कि हमें बेहतर करना है।
that we have to do better.
आंतरिक सुरक्षा मंत्री ने कहा कि वो एफबीआई के साथ साथ राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों एजेंसियों के साथ मिलकर काम कर रही हैं कि देश की नो फ्लाई लिस्ट को किस तरह से बनाया जाए।
We have also outlined five other.
हमने सुधार की दिशा में पाँच कदम उठाए हैं। पहले इस घटना से ये पता चलता है कि हवाई सुरक्षा अंतर्राष्ट्रीय ज़िम्मेदारी है।
राष्ट्रीय खुफिया विभाग के निदेशक डेनिस ब्लेयर का कहना था कि अगर कांग्रेस खुफिया टीम के कामकाज पर और नजर रखे तो काम का फोकस बना रहेगा।
No-fly list, aggressive collection and analysis against terrorist threats, and a great improvement in sharing intelligence information across the both the intelligence community and the entire.
मंत्री यह है कि उस वक्त दबाव बनाया जाए जबकि कोई हादसा न हुआ हो। राष्ट्रपति के रूप में बराक ओबामा ने अपना पहला साल पूरा कर लिया है। इस एक साल में जहाँ घरेलू मुद्दों का दबाव राष्ट्रपति पर रहा है, वहीं कमांडर इन चीफ होने के नाते उन्हें दो जंगों पर भी ध्यान देना पड़ा है। एक साल बाद सुरक्षा विशेषज्ञ राष्ट्रपति ओबामा के काम को परख रहे हैं।
राष्ट्रपति ओबामा ने अमेरिकियों को सुरक्षित रखने के लिए राष्ट्रीय शक्ति के प्रत्येक तत्व के प्रयोग का वादा किया है। आमतौर पर जानकार मानते हैं कि राष्ट्रपति ओबामा ने धैर्य, कानून का सम्मान और पारदर्शिता जैसे अमेरिकी मूल्यों को ध्यान में रखते हुए आतंकवाद के खिलाफ कार्रवाई पर ज़ोर दिया है। कुछ सुरक्षा विशेषज्ञों का कहना है कि राष्ट्रपति ओबामा आतंकवाद के विरुद्ध और देशों के बीच युद्ध के बीच तुलना नहीं करना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने अमेरिकियों को सुरक्षित रखने के लिए कई कदम उठाए हैं।
People don't realize President Obama has really intensified the effort to go after Al Qaeda Central and Pakistan.
लोग ये नहीं समझते कि राष्ट्रपति ओबामा ने दरअसल अलकायदा को अफगानिस्तान और पाकिस्तान में हराने के प्रयास तेज किए हैं।
जानकार ये भी मानते हैं कि नाइजीरियाई नागरिक अब्दुल मुतल्लब द्वारा हमले की नाकाम कोशिश ये दर्शाती है कि राष्ट्रपति ओबामा को आतंकवाद के खिलाफ लड़ने में बहुत कुछ करना होगा। लेकिन सच ये भी है कि आतंकवाद विरोधी कार्रवाई के साथ राष्ट्रपति ओबामा ने कई ऐसे कदम उठाए हैं जो पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपतियों ने नहीं किए, जैसे दुनिया भर में मुस्लिम लोगों के दिलों को जीतने की कोशिश। पूर्व उपराष्ट्रपति डिक चेनी ने राष्ट्रपति ओबामा पर आरोप लगाया है कि वे आतंकवाद संगठनों के साथ युद्ध न करने का नाटक कर रहे हैं। लेकिन कुछ जानकारों के मुताबिक युद्ध शब्द का उपयोग वास्तव में आतंकवादी संगठनों की मदद करता है अमेरिका के खिलाफ उनके प्रयास बढ़ाने में। सुरक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि आतंकवादी अनेक तरीकों से हमला कर सकते हैं और सुरक्षा का 100 प्रतिशत होना नामुमकिन है। इसलिए सरकार और राष्ट्रपति का काम और भी चुनौती भरा बन जाता है। Shonali Sen, Voice of America.
प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के सम्मान में व्हाइट हाउस स्टेट डिनर में हुई सुरक्षा चूक के बाद कल पार्टी क्रशर्स सलाही दंपत्ति अपनी सफाई देने कैपिटल हिल पहुँचे। सांसदों के सामने सलाही आए जरूर, लेकिन कई हफ्तों से इंतजार करती कमेटी ने सवालों की बौछार तो कर दी, लेकिन सलाही दंपत्ति के पास हर सवाल का एक ही जवाब था।
Mr. Chairman, on advice of counsel, I respectfully assert my right to remain silent and decline to answer.
माफ कीजिएगा, मेरे वकील ने कहा है कि मुझे चुप रहने और आपके सवाल का जवाब ना देने का अधिकार है। अमेरिका LIVE आप हमारी वेबसाइट www.voasamachar.com पर भी देख सकते हैं। अमेरिका LIVE के बारे में अपनी राय हमें America live at voanews.com पर भेजना ना भूलें। अमेरिका की बड़ी खबरों के साथ कल फिर मिलेंगे। नमस्कार।